प्रश्न एक, निम्नलिखित संख्याओं के संयोगी विलोम लिखिए। प्रश्न एक का ए आठ बटा उन्नीस, तो कह रहा है कि निम्नलिखित संख्याओं के ऋणात्मक यानी संयोगी विलोम लिखना है। तो आठ बटा उन्नीस का संयोगी विलोम यानी ऋणात्मक शब्द, ऋणात्मक संख्या हो जाएगा माइनस आठ बटा उन्नीस, तो माइनस लगा देना है। ऋणात्मक कह रहा है, संयोगी विलोम का मतलब क्या हुआ, ऋणात्मक, तो बस माइनस लगा देना है अंश में। तो आठ बटा उन्नीस का हो जाएगा माइनस आठ बटा उन्नीस, संयोगी विलोम यानी ऋणात्मक। बी में है माइनस तीन बटा सात, तो इसमें भी माइनस लगा देंगे। देखिए माइनस तीन बटा सात का संयोगी विलोम यानी ऋणात्मक क्या होगा, तो माइनस तीन बटा सात के आगे क्या लगा देंगे, माइनस, क्योंकि ऋणात्मक कह रहा है तो इसलिए इसके आगे माइनस का चिन्ह लगाएंगे जैसे इसमें लगाए थे। तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, माइनस माइनस क्या होगा, प्लस हो जाएगा, तो इसका उत्तर आएगा तीन बटा सात। तो माइनस तीन बटा सात का ऋणात्मक हो जाएगा तीन बटा सात, ठीक है, क्योंकि माइनस माइनस होता है प्लस, इसलिए तीन बटा सात इसका उत्तर होगा। तो ऋणात्मक तो ये पहले से था, तो इसमें एक और माइनस लगा देना है क्योंकि ऋणात्मक कह रहा है, इसका ऋणात्मक, तो एक माइनस लगाएंगे तो दोनों माइनस मिल के प्लस हो जाएगा, तो इसका उत्तर आएगा तीन बटा सात। सी माइनस दो, तो माइनस दो का ऋणात्मक विलोम, ये संयोगी विलोम या ऋणात्मक क्या होगा, इसके आगे एक और माइनस लगाएंगे क्योंकि माइनस तो पहले से दिया हुआ है, तो ऋणात्मक करने के लिए एक और माइनस लगाएंगे, तो माइनस माइनस होता है प्लस, तो इसका उत्तर आएगा दो, यानी माइनस दो का संयोगी विलोम होगा दो। डी माइनस चार बटा माइनस नौ, अब देखिए माइनस चार बटा माइनस नौ है तो दोनों माइनस में है अंश और हर, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो इसका उत्तर आएगा चार बटा नौ, ठीक है, इसका उत्तर चार बटा नौ नहीं आएगा, मतलब माइनस चार बटा माइनस नौ को हम लिख सकते हैं चार बटा नौ, क्योंकि माइनस माइनस होता है प्लस। अब देखिए इसका संयोगी विलोम कह रहा है, तो इसका संयोगी विलोम हो जाएगा माइनस चार बटा नौ। चार बटा नौ के आगे माइनस का चिन्ह लगा देंगे तो इसका उत्तर आ जाएगा माइनस चार बटा नौ, यानी माइनस चार बटा माइनस नौ बराबर होगा चार बटा नौ, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाता है। अब इसका संयोगी विलोम हो जाएगा माइनस चार बटा नौ, माइनस लगा देंगे क्योंकि संयोगी विलोम कह रहा है। प्रश्न दो, निम्नलिखित परिमेय संख्याओं के व्युत्क्रम लिखिए। प्रश्न दो का ए तीन बटा ग्यारह, तो इसका संयोगी विलोम लिखना है, ये व्युत्क्रम लिखना है। ठीक है, प्रश्न दो में क्या है, निम्नलिखित परिमेय संख्याओं के व्युत्क्रम लिखिए। व्युत्क्रम का मतलब हो गया तीन अंश है, देखिए तीन यहाँ पे क्या है, अंश है, और ग्यारह हर है, तो उल्टा कर देना है। तीन अंश है तो तीन हर हो जाएगा, ग्यारह हर है तो ग्यारह को अंश बना देना है, यानी तीन बटा ग्यारह का व्युत्क्रम हो जाएगा ग्यारह बटा तीन। छः बटा माइनस उन्नीस, छः बटा माइनस उन्नीस। तो यहाँ पे इसका व्युत्क्रम लिखना है, तो व्युत्क्रम का मतलब हो गया कि जैसे यहाँ पे छः अंश है तो छः को हर बना देना है, माइनस उन्नीस क्या है, हर है, तो इसको अंश बना देना है, यानी जो नीचे है उसको ऊपर कर देना है, जो ऊपर है उसको नीचे। तो तीन बटा ग्यारह हो गया, तीन बटा ग्यारह का व्युत्क्रम हो गया ग्यारह बटा तीन, छः बटा माइनस उन्नीस का व्युत्क्रम हो गया माइनस उन्नीस बटा छः। सी माइनस चार बटा माइनस तेरह, माइनस चार बटा माइनस तेरह, तो इसका व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, यहाँ पे माइनस चार क्या है, अंश है, तो माइनस चार को हर बना देंगे, यानी ऊपर है उसको नीचे लिख देंगे, और माइनस तेरह हर है यानी ये नीचे है तो इसको ऊपर यानी अंश बना देंगे इसको। तो माइनस चार बटा माइनस तेरह हो जाएगा माइनस तेरह बटा माइनस चार, यानी इसका व्युत्क्रम क्या होगा, माइनस तेरह बटा माइनस चार। डी माइनस नौ बटा बाईस, यहाँ पे माइनस नौ ऊपर है तो माइनस नौ को नीचे लिख देंगे, बाईस नीचे है तो बाईस को ऊपर लिख देंगे, यानी माइनस नौ अंश है तो माइनस नौ हर हो जाएगा, बाईस हर है तो बाईस क्या हो जाएगा अंश, तो माइनस नौ बटा बाईस का व्युत्क्रम होगा बाईस बटा माइनस नौ। प्रश्न तीन जोड़िए। प्रश्न तीन का पहला, बारह बटा पाँच और आठ बटा पाँच कह रहा है, तो यहाँ पे और को हटा के प्लस का चिन्ह देंगे क्योंकि जोड़ना है, तो बारह बटा पाँच प्लस आठ बटा पाँच लिख लेंगे। पाँच पाँच का लघुत्तम पाँच होगा, देखिए पाँच दोनों का हर पाँच है तो लघुत्तम पाँच होगा, हर दोनों बराबर है तो अंश में जो है उसको लिख देंगे बारह जोड़ आठ, यानी इसका उत्तर आ गया बारह आठ बीस, बारह आठ कितना हो गया बीस, बीस बटा पाँच, पाँच चौके बीस कट जाएगा, यानी इसका उत्तर चार आएगा। ठीक है, बारह आठ बीस, बीस बटा पाँच, पाँच चौके बीस काट देंगे तो चार इसका उत्तर आ जाएगा। दूसरा माइनस तीन बटा सात प्लस नौ बटा चौदह, तो और हटा करके प्लस का चिन्ह देंगे क्योंकि जोड़ना है। अब देखिए सात और चौदह का लघुत्तम चौदह हो जाएगा, ठीक है, तो सात दूना चौदह होता है तो तीन दूना छः लिखेंगे यहाँ पे, माइनस तीन माइनस में है तो यहाँ पे माइनस छः लिख लेंगे। चौदह गुना एक चौदह तो नौ गुना एक नौ लिख लेंगे यहाँ पे, बीच में प्लस का चिन्ह रहेगा, तो इसका उत्तर आ गया। आप देखिए नौ में से छः घटा देंगे क्योंकि छः माइनस में है, तो इसका उत्तर आएगा तीन बटा चौदह। तीसरा माइनस आठ बटा ग्यारह प्लस माइनस तीन बटा बाईस, तो ग्यारह बाईस का लघुत्तम बाईस हो जाएगा, तो ग्यारह दूना बाईस तो आठ दूना सोलह लिखेंगे यहाँ पे, आठ माइनस में है तो यहाँ पे माइनस सोलह कर देंगे। बाईस गुना एक बाईस होता है तो माइनस तीन गुना एक माइनस तीन हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस लिखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे प्लस है यहाँ माइनस है तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो माइनस सोलह और माइनस तीन दोनों माइनस में है तो जोड़ेंगे तो माइनस उन्नीस हो जाएगा, सोलह तीन उन्नीस दोनों माइनस में है तो माइनस का चिन्ह देंगे बटा बाईस, यानी इसका उत्तर आ गया माइनस उन्नीस बटा बाईस। प्रश्न तीन का चौथा माइनस चार और, और हटा के प्लस का चिन्ह देंगे और यहाँ पे लिखेंगे माइनस दो बटा माइनस तीन, तो यहाँ पे लिख लेंगे माइनस चार प्लस दो बटा तीन। देखिए माइनस दो बटा माइनस तीन है तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, ठीक है, इसलिए दो बटा तीन सिर्फ लिख लेंगे। अब यहाँ पे यहाँ पे हर में कुछ नहीं है, यहाँ पे हर में तीन है तो तीन लघुत्तम हो जाएगा। तो यहाँ पे हर में जब कुछ नहीं है तो माइनस चार और तीन गुना हो जाएगा, यानी माइनस बारह यहाँ पे लिखेंगे। माइनस चार गुना तीन क्या होगा, माइनस बारह प्लस तीन गुना एक तीन तो दो गुना एक दो, तो माइनस बारह प्लस दो, तो माइनस बारह प्लस दो क्या होगा, माइनस दस। बारह में से दो घटाएंगे तो दस आएगा, और बड़ा संख्या माइनस में है तो माइनस का चिन्ह देंगे, यानी माइनस दस बटा तीन इसका उत्तर होगा। पांचवा माइनस ग्यारह बटा उनचालीस जोड़ माइनस सात बटा छब्बीस, तो माइनस ग्यारह बटा उनचालीस जोड़ माइनस सात बटा छब्बीस है, तो उनचालीस और छब्बीस का लघुत्तम हो जाएगा अठहत्तर। देखिए उनचालीस और छब्बीस का लघुत्तम क्या होगा, अठहत्तर होगा। तो उनचालीस दूना अठहत्तर, तो माइनस ग्यारह दूना माइनस बाईस, छब्बीस, छब्बीस तिया अठहत्तर होता है, तो माइनस सात तिया माइनस इक्कीस हो जाएगा। यहाँ पे प्लस माइनस, देखिए यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है, तो प्लस माइनस माइनस का चिन्ह देंगे। अब माइनस बाईस और माइनस इक्कीस को जोड़ देंगे तो हो जाएगा माइनस दो एक तीन, दो दो चार, यानी माइनस तैतालीस बटा अठहत्तर। इसका उत्तर आ गया माइनस तैतालीस बटा अठहत्तर।